अस्सलाम वालेकुम। नेक्स्ट हमारे पास नाइन्थ क्लास के जो प्रैक्टिकल्स हैं उसमें solution की प्रिपरेशन के प्रैक्टिकल हैं। इससे रिलेटेड आपके पास कोई चार पांच प्रैक्टिकल्स हैं, काफ़ी इजी प्रैक्टिकल हैं। फर्स्ट आपके पास प्रैक्टिकल है to prepare hundred centimetre cube of zero point one molar N A O H solution. आपने ज़ीरो पॉइंट वन molarity का solution बनाना है, लेकिन उसका वॉल्यूम आप डी एम में नहीं बना रहे हैं, अब किस में बना रहे हैं, हंड्रेड सी एम क्यूब में बना रहे हैं। अपरेटस कौन कौन से चाहिए? बीकर्स चाहिए आपको, फिज़िकल बैलेंस चाहिए, स्टीयरिंग रॉड चाहिए और इसके बाद फ़नल चाहिए, वॉश बॉटल चाहिए और मेजरिंग फ्लास्क चाहिए। केमिकल्स में हम चूँकि एन ए ओ एच का solution बना रहे हैं तो आपको सोडियम हाइड्रोक्साइड चाहिए और वाटर चाहिए, डिस्टिल वाटर। molarity की डिफाइन आपने ये पढ़ी थी कि molarity इक्वल होता है number of moles divided by volume of solution in D M cube. ये molarity की डिफाइन है। मोल की डिफाइन ये है कि किसी भी सब्सटेंस के मैस को अगर ग्राम में रिप्रेजेंट किया जाता है तो वो वन मोल के इक्वल होता है। अब यहाँ पे आपने क्या करना है, solution बनाने के लिए आपके पास सबसे पहली चीज़ क्या होनी चाहिए, नंबर ऑफ़ moles होने चाहिए। moles आपने कैलकुलेट कर लिए हैं किसकी मदद से, मोलर मैस की मदद से। आपने moles नेक्स्ट फार्मूला अप्लाई करेंगे। फार्मूला क्या चीज़ है, moles का फार्मूला होता है mass of N A O H divided by molar mass of N A O H. ठीक है, मैस आपको पता नहीं है कि आपने मैस कितना लेना है solution को बनाने के लिए, ये आपने मालूम करना है। यहाँ पे molarity, molarity उसने कहा था जी ज़ीरो पॉइंट वन मोलर solution बनाना है। आप ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव भी बना सकते हैं, वन मोलर भी बना सकते हैं, जो रिक्वायरमेंट होगी हम उसके अकॉर्डिंग solution बनाएंगे। मोलर मैस कितना है, फोर्टी है। ठीक है, अब यहाँ पे thousand by volume of solution in C M cube, इसका क्या मतलब है, क्योंकि molarity वाले फार्मूले में वॉल्यूम आपके पास किस में दिया होता है, डी एम में। हमें किस में वॉल्यूम चाहिए, वॉल्यूम हमें चाहिए सी एम में, क्योंकि उसने कहा है कि आपने हंड्रेड सी एम क्यूब का solution बनाना है। तो वन डी एम क्यूब किसके इक्वल होता है, थाउजेंड के इक्वल होता है। अगर हम डी एम की जगह इसकी सी एम की वैल्यू लगाएंगे तो वो आपके पास कितनी आएगी, थाउजेंड आएगी। जब फार्मूला थोड़ा रीअरेंज करेंगे तो थाउजेंड ऊपर चला जाएगा और सी एम की जगह हम लोग कितने का उसने पूछा हुआ है, हंड्रेड का, इसलिए यहाँ पे क्या चीज़ लगा देंगे, हंड्रेड लगा देंगे। ठीक है, यहाँ पे मैस ऑफ एन ए ओ एच आपने निकालना है, इसको इसी साइड पे रहने दें, फोर्टी यहाँ पे डिवाइड हो रहा है, दूसरी तरफ जाके मल्टीप्लाई, थाउजेंड यहाँ पे डिवाइड हो रहा है, मल्टीप्लाई हो रहा है तो वो दूसरी तरफ जाके डिवाइड हो जाएगा। यानी यहाँ पे आपने फार्मूला सिर्फ रीअरेंज किया है और फार्मूला जब रीअरेंज करने के बाद जो आपके पास आंसर आ रहा है वो कितना आ रहा है, ज़ीरो पॉइंट फोर ग्राम। इसका मतलब ये है कि अगर आपने ज़ीरो पॉइंट वन मोलर N A O H का solution बनाना है तो आपके पास सोडियम हाइड्रोक्साइड का कितना ग्राम होना चाहिए, ज़ीरो पॉइंट फोर ग्राम होना चाहिए। ये हम फिज़िकल बैलेंस की मदद से इसको मेजर करेंगे ज़ीरो पॉइंट फोर ग्राम वॉच ग्लास के अंदर। ठीक है, फिर इसको ट्रांसफ़र करेंगे बीकर के अंदर। यहाँ पे इसका मेथड ऑफ प्रिपरेशन देख लें। आपने सबसे पहले सैंपल को मेजर करना है, फिर अगले बीकर में आपने पानी लिया होगा ट्वेंटी से फोर्टी सी एम क्यूब।
इससे कम भी ले सकते हैं, ज़्यादा भी ले सकते हैं। टोटल आपने हंड्रेड का solution बनाना है, हंड्रेड से ज़्यादा नहीं आपने पानी लेना है, ठीक है। थोड़ी सी क्वांटिटी में पानी लेके पहले जो एन ए ओ एच का सैंपल है उसे डिज़ोल्व करेंगे। डिज़ोल्व करने के बाद फिर आप इसे शिफ्ट कर देते हैं। ये जो वॉल्यूमेट्रिक फ्लास्क है या मेजरिंग फ्लास्क है, ठीक है, ये जो मेजरिंग फ्लास्क होती है इनके ऊपर लेबल किया होता है कि हंड्रेड की, फाइव हंड्रेड की है या टू फिफ्टी की है, ये ऊपर लेबल किया होगा। आपने क्या करना है, यहाँ से ये जो solution बनाया है उसको ट्रांसफ़र कर देना है मेजरिंग फ्लास्क के अंदर, और जहाँ तक उसका लेवल है वहाँ तक आप वाटर फिल कर देंगे तो ये आपके पास एक solution बन जाएगा। किसका, एन ए ओ एच का solution हमने बना लिया है, उसकी molarity कितनी है, ज़ीरो पॉइंट वन मोलर है। सेम इसी तरीके से ही आप N A two C O three का बनाएंगे जिसका मैस आपके पास है, ये सेम प्रैक्टिकल इसी टाइप का, ये इसी में ही देख लें, इसे हंड्रेड सी एम क्यूब का बनाना है, zero point one one molar N A two C O three solution. सारा प्रोसीजर वही है, सिर्फ यहाँ पे जो चेंज आएगा वो इसके मोलर मैस में चेंज आएगा। एन ए ओ एच के केस में मोलर मैस था फोर्टी, यहाँ पे कितना है मोलर मैस वन ज़ीरो सिक्स। बाकी सारी कैलकुलेशन उसी तरीके से ही है। यहाँ पे वहाँ पे आपने जो ग्राम में मैस यूज़ किया था वो था ज़ीरो पॉइंट फोर, यहाँ पे जो हम लोग ग्राम में मैस यूज़ कर रहे हैं वो कितना यूज़ करेंगे, वन ग्राम यूज़ करेंगे, ठीक है। आई होप स्टूडेंट आपको ये प्रैक्टिकल अच्छे तरीके से समझ आ गए होंगे कि solutions को कैसे प्रिपेयर किया जाता है। वाइवा क्वेश्चन के लिए आपको molarity की डिफाइन आनी चाहिए, ठीक है, moles की डिफाइन आनी चाहिए, molarity का फार्मूला आना चाहिए, molarity से रिलेटेड कैलकुलेशंस कैसे की जाती हैं ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। Thank you so much.